राजस्थान प्रदेश में इन दिनों Bjp की भजनलाल की डबल इंजन सरकार सत्ता में है। Bjp हमेशा से ही पार्टी को और पार्टी समर्थित सरकार को रामराज की सरकार कहती है। ऐसे में जहां सरकार अपनी सत्ता के नशे में मदहोश है, वहीं पर इनकी सरकारी मशीनरी मनमर्जी और बिना किसी कानून कायदों के काम कर रही है। बात यदि रक्षक की हो की करें तो यहाँ पर रक्षक ही भक्षक बनते हुए नजर आ रहे हैं। यानी प्रदेश की राजधानी जयपुर की कमिश्नरेट पुलिस इन दिनों अपने कामों से चर्चा का विषय बनी हुई है। बने भी क्यों नहीं, क्योंकि इनके कारनामे कुछ ऐसे हैं जिनसे अपराधी तो नहीं किंतु आमजन भयभीत जरूर हो रहा है। ऐसा ही एक मामला सामने आया है जयपुर के JAI SINGHPURA का, जहां पर पुलिस पहली तस्वीर में एक बुजुर्ग महिला के साथ मारपीट करती हुई नजर आ रही है, तो दूसरी तस्वीर में एक छह वर्षीय मासूम के सामने उसके पिता को जमकर पीटा जा रहा है। हालांकि the nagari media के पास इस पूरी घटनाक्रम के वीडियो भी उपलब्ध हैं, लेकिन चैनल की नीतियों के चलते हम आपको वे दिखा नहीं पाएंगे। लेकिन आप इन तस्वीरों से अंदाजा लगा सकते हैं कि जयपुर की पुलिस कितनी निर्दयी हो सकती है। प्रदेश की रामराज की सरकार में इन दिनों वर्दी का रोप जमकर नजर आ रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के साथ साथ प्रदेश में डबल इंजन की सरकार कहे जाने वाले भजनलाल की सरकार अपनी सत्ता के नशे में लगातार मदहोश नजर आ रही है। वहीं पर इनकी पुलिस लगातार अपनी वर्दी का रोप लगा रही है। इसी को साबित करता हुआ वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। पुलिस का नारा है आमजन में विश्वास, अपराधियों में डर, किंतु जयपुर की कमिश्नरेट पुलिस में सब कुछ उल्टा हो रहा है। यहाँ पर आमजन में भय और अपराधियों में विश्वास जैसे काम हो रहे हैं। इसी को चरितार्थ करता हुआ ये वीडियो जब सामने आया तो पूरे महकमे में उथल पुथल सी मच गई है। वीडियो में जयपुर की कमिश्नरेट पुलिस जहां एक बुजुर्ग महिला के साथ हाथापाई करती नजर आ रही है, तो वहीं दूसरी ओर एक मासूम के सामने बेरहमी से उसके पिता की पिटाई की जा रही है। इतना ही नहीं, मासूम बेटा बार बार पुलिस के पांव में गिरकर अपने बाप को नहीं मारने की गुहार भी लगा रहा है, किंतु पुलिस पर इसका मासूम की मिन्नतों का कोई असर नहीं होता है। दरअसल JAI SINGHPURA में पति पत्नी के विवाद को लेकर पहुंची पुलिस ने बच्चे के सामने उसके पिता को जमकर मारपीट की। इस दौरान बेटे ने एक पुलिसकर्मी का पैर पकड़कर उससे रोकने की कोशिश भी की, लेकिन पुलिसकर्मियों का दिल नहीं पसीजा। इसके बाद पुलिस ने चार लोगों को गिरफ्तार कर थाने भी ले आई। पीड़ित घर वालों ने बताया कि चिरंजी लाल और उसकी पत्नी डिम्पल के बीच काफी समय से लगातार विवाद चल रहा है। मंगलवार को डिम्पल भांगरोटा पुलिस थाने के एसआई और दो से चार पुलिसकर्मियों के साथ अपने ससुराल पहुंची। इस दौरान परिवार के लोग घर पर नहीं मिले थे। उनकी गैर मौजूदगी में डिम्पल ने मकान का ताला तोड़ने की कोशिश की। इस दौरान आस पड़ोस के लोगों ने चिरंजी लाल को जानकारी दी। मौके पर पहुंचा परिवार चिरंजी लाल ने ताला तोड़ने की बात को लेकर पुलिस और अपनी पत्नी से कारण पूछा तो पुलिसकर्मियों ने चिरंजी लाल के साथ मारपीट शुरू कर दी। परिजनों ने बताया कि पिता के साथ मारपीट होने पर बेटे गौरांश शर्मा ने एक पुलिसकर्मी का पैर पकड़कर पिता को छुड़वाने की लगातार गुहाई की, लेकिन पुलिसकर्मियों का दिल नहीं पसीजा। मारपीट करते हुए पुलिसकर्मी चिरंजी लाल को पुलिस की गाड़ी तक ले आए। इस दौरान परिवार की महिलाओं ने पुलिसकर्मियों को रोका तो महिला पुलिसकर्मी ने बुजुर्ग महिला के साथ हाथापाई शुरू कर दी।
इतना ही नहीं, पुलिसकर्मी चिरंजीलाल पिता शंकर लाल शर्मा, चाचा रमेश शर्मा और भाई बाबूलाल शर्मा को गिरफ्तार कर थाने ले आई। पुलिसकर्मियों की मारपीट से चिरंजीलाल के हाथ पर गंभीर चोट लगी है और उसकी आंख भी सूजन आई हुई है। ऐसे में इस पूरे घटनाक्रम से ये साफ हो रहा है कि पुलिस, जयपुर की कमिश्नरेट पुलिस जहां जनता की देसी के बड़े बड़े दावे कर रही है, वे दावे पग पग पर फैल होते नजर आ रहे हैं, यानी खोखले साबित हो रहे हैं। पुलिस की मानसिकता का पता इस पूरी खबर से पता लग चल रहा है। आपको बता दें कि प्रदेश में खुल्लम खुल्ला बेधड़क जंगल राज की सरकार काम करती हुई नजर आ रही है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पिछले ही दिनों यानी तीन अप्रैल को करनी विहार इलाके में एक पुलिस इंस्पेक्टर के बेटे प्रशांत शर्मा ने के बेटे क्षितिज शर्मा ने आगरा निवासी मोहन की बैट से पीट पीट कर हत्या कर दी थी। लेकिन करनी विहार पुलिस ने अभी तक इस मामले में कोई ठोस कदम नहीं उठाया। करनी विहार में तीन अप्रैल को हुए इस पूरे घटनाक्रम में इंस्पेक्टर बाप, मां, बहन और मुख्य आरोपी क्षितिज कुमार हैं, किंतु JAIPUR POLICE ने इसमें भी खेला कर दिया और केवल केवल चारों आरोपियों पर मुकदमा दर्ज करने की बजाय मुख्य आरोपी क्षितिज शर्मा को ही गिरफ्तार कर इतिश्री कर ली। ऐसे में पुलिस यदि इसी प्रकार कार्य करती रही तो वो दिन दूर नहीं जब आमजन पुलिस के पास जाने, सुरक्षा मांगने की जाने की बजाय पुलिस के नाम से भी कतराएगा। ऐसे देश में दे, ऐसे ही देश और प्रदेश की तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए लगातार आप बने रहिए nagarimedia के साथ। नमस्कार।